मैं राजीव सिंह और आप देख रहे हैं PUBLIC LIVE NEWS. और अभी हम मौजूद हैं दरौंदा प्रखंड के रामगढ़ा पंचायत में। रामगढ़ा पंचायत का भीखा बांध का ये छठ घाट है और इसी घाट पर हम मैं मौजूद हूँ। और यहाँ पे हमारे इस पंचायत के मुखिया श्री जितेंद्र कुमार सिंह जी यहाँ पे मौजूद हैं। आइए इनसे कुछ हम बातचीत करते हैं। सबसे पहले आपका PUBLIC LIVE में स्वागत है।
जी जी, आपके पब्लिक लाइन का शुभ शुभ कामना।
इस छठ के अवसर पर आप पंचायत वासियों को क्या संदेश देना चाहेंगे?
संदेश देना चाहें कि सब लोग अच्छे से अपना छठ पूजा मनाएं और मेरा <clears throat> कर्तव्य था सो कर रहा हूँ मैं। जनता ने हमको चुना था कि हमारा काम अच्छे से हो, छठ घाट का निर्माण किया जाए, छठ पूजा का जो रंग पेंट होता है सब हम करा रहे हैं। यही तो मेरा लगन है।
तो ये छठ घाट पे मैं देख रहा हूँ कि चारों तरफ थोड़ा सा ये घाट का निर्माण कराए हैं आप, बहुत अच्छा किए हैं, बहुत अच्छा हुआ है घाट का निर्माण। लेकिन बाकी जो ये देख रहे हैं कि काम इसमें कुछ पेंडिंग पड़ा हुआ है, इसका क्या मतलब कि?
ये अगले साल सब पूरा कर देंगे हम, ये सब अगले छठ पूजा के बाद सब पूरा करेंगे हम।
अच्छा, इस मतलब इस समय में आपको समय नहीं मिला या फंड ओ, इस इसलिए
हाँ, समय नहीं मिला, समय नहीं मिला, समय नहीं। जी जी, इसीलिए हम
तो मुखिया जी कह रहे हैं कि आगे साल तक यह टोटल काम इसका पूरा हो जाए। तो एक चीज़ जानना चाहते हैं कि ये तालाब जो है इसके जीर्णोद्धार के बारे में थोड़ा बताइए।
ये जीर्णोद्धार तो बहुत पुराना है, ये हमारे माने पूर्वज लोग भी ये जानते हैं, माने लगभग सैकड़ों बरस पहले का है ये मठ का।
अच्छा, तो इस पे इस पे किस प्रकार का काम करने का प्लानिंग है आपका?
इस पर काम पड़ने का प्लान है कि इसको साफ कराएंगे पहले, साफ करा कर पूरा जितने बांध है इस पर हम पीसीसी कराएंगे और गाछ उछ जो है फूल वूल का लगवाएंगे, इसको तार से घेरवाएंगे पूरा अच्छे तरह से।
जी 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 जी।
जी
ओ, तो और ये बताइए कि पंचायत में जो ये स्वच्छता कार्यक्रम के अंदर कचरा उठाव वगैरह का स्वच्छता के जो चल रहा है कार्यक्रम, उसके बारे में क्या मतलब पंचायत में अपने इनिशिएटिव लिया है?
जी जी। उसके बारे में तो हम मैंने अपना सब कागज़ पत्र बढ़ा दिए हैं, वो काम हमारे अगले महीने से चालू। उसमें हर वार्ड में हमको दो दो तीन टीटो देना है कचरा वाला, वो सब हम कर रहे हैं काम। पंचायत भवन भाई के निर्माण अपने यहाँ करा रहे हैं, सरकारी ज़मीन का उपलब्धि हो गया है, सब काम अगले महीने से चालू हो जाएगा।
तो ये चुनाव को आपको जीते हुए मतलब कि दस महीना से के आसपास हुआ है, तो ये दस महीना में जो जो आप काम किए हैं थोड़ा हमारे चैनल के हमारे दर्शकों को बताएं।
जी जी जी, दस महीने। और काम तो किए हैं हम, मान लीजिए कि वहाँ छठ घाट है छः नंबर वार्ड में, पीसीसी है सात सौ फीट, और यहाँ जो बैठे हैं यहाँ पर छठ घाट बनाए हैं और बगल में नाला बनाए हैं एक ठो, वो नंबर तीन नंबर वार्ड में अथी का नाम फेवर ब्लॉक कराए हैं।
जी जी जी।
इसके बाद छः नंबर में फिर भी हम अथी कराए हैं, पीसीसी कराए हैं चार सौ फीट, और एक ठो और वहाँ फेवर ब्लॉक कराए हैं। रामगढ़ा में अभी चल रहा है काम पीसीसी का, जो चार सौ फीट साढ़े चार सौ फीट है। अब यही तो काम करा रहे हैं। और मर्दनपुर में भी ब्रह्म स्थान है, वहाँ पर मैं प्रांगण में अथी फेवर ब्लॉक का काम किए हैं।
आपका मतलब कि इस पंचायत में टोटल कितना वार्ड है?
पंद्रह वार्ड है।
पंद्रह वार्ड है। ये भीखा बांध जो है अभी जहाँ बैठे हैं हम लोग, ये कौन से वार्ड में पड़ता है?
ये पड़ता है दो और तीन दोनों मिला कर है यहाँ पर अगल बगल में।
अच्छा, तो ये यहाँ पे कितने लोगों का मतलब कि छठ का आयोजन होता है, कितने परिवार को?
यहाँ लगभग हम समझ रहे हैं कि पूरा हमारे भीखा बांध भीखा बांध पूरा है और रसूलपुर का भी लोग आते हैं यहाँ पर और बाल बांगरा का भी।
जी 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 जी। अच्छा, बाल बना भी कुछ लोग आते हैं रामचंद्रापुर के।
जी जी कुछ लोग आते हैं।
तो और जो बचा हुआ जो चार साल है आपका कार्यकाल, उस कार्यकाल में आप किस प्रकार का आपके दिमाग में प्लानिंग चल रहा है कि हमको ये करना है, क्या करना है कि पंचायत के में ज़्यादा से ज़्यादा अपने काम को कर सकें और लोगों को फ़ायदा पहुंचा सकें?
ये तो मेरा लग्न है। हम तो चाह रहे हैं कि अपने पंचायत को पाँच साल में स्वच्छ एकदम और साफ़ सुथरा बना दे और भाईचारा का भी प्रेम हम लोग को बना रहे।
जी।
काम में कहीं मैं पीछे नहीं हटूँगा। और मेरा पूर्व से भी मेरा लगन है कि हम अपने विचारधारा पर चले, ये हम लगे रहेंगे। पाँच साल के अंदर में सब कुछ सब लोग को मिला कर रहेंगे।
अच्छा, आपके एक और चीज़ है, आपके पंचायत में नल जल का क्या स्थिति है?
नल जल लगभग ठीक है, एक दो ठो नल जल खराब है हमारे यहाँ।
अच्छा अच्छा।
जी तो उसको भी सुधारेंगे।
और एक चीज़ हम जब वो उधर नहर के साइड से आपके तरफ आ रहे थे तो वहाँ पे देखे कि थोड़ा मतलब रास्ता मतलब कि थोड़ा सा मतलब आगे तो आपने पीसीसी करवा दिया है, थोड़ा सा ये तीन चार सौ फुट बचा हुआ है, उसका मतलब कि क्यों ऐसे पड़ा हुआ है उसके बारे में थोड़ा।
जी जी जी। उसके बारे में उतना ही पैसा था हमारे पास कराने के लिए।
जी जी जी।
अगले बीट में उसको भी करा देंगे नहर तक।
अच्छा तो ये थे जितेंद्र सिंह जी मुखिया जी रामगढ़ा पंचायत के।
हाँ
अभी के लिए बस इतना ही। मैं राजीव सिंह PUBLIC LIVE NEWS के लिए अपने सहयोगी ऋषि तिवारी के साथ रामगढ़ा से धन्यवाद। साथ ही इस रामगढ़ा पंचायत के वार्ड सदस्य हैं, वार्ड सदस्य से हम जानने का प्रयास करते हैं कि उनके वार्ड में कौन कौन सा काम हुआ है। आप आपका नाम क्या है?
हमारा नाम है वीरेंद्र ठाकुर।
आप यहाँ के कितना नंबर वार्ड है?
वार्ड है तीन है।
आपके वार्ड में क्या क्या काम हुआ है जरा बताइए।
हमा हमारे वार्ड में हमारे श्रीमान मुखिया जी जितेंद्र बाबू बहुत काम किए हैं और काम करने का लगन रखे हैं। हमारे वार्ड में वो भी एक पोखरा का जो घाट है वो बनवाए हैं, नाला कराए हैं, उसके बाद में अथी पीसीसी कराए हैं और बहुत कर, काम करने के लिए उनको मन में उत्साह है।
अच्छा, मुखिया जी के काम से आप संतुष्ट हैं?
हाँ, बहुत संतुष्ट है। हम लोग सभी वार्ड संतुष्ट हैं।
आप लोग आप लोग मुखिया जी के काम से संतुष्ट हैं?
हाँ हाँ एकदम बढ़िया।
आ?
हाँ हाँ एकदम बढ़िया काम हो रहा है।
मुखिया जी अच्छा काम कर रहे हैं।
हाँ हाँ एकदम।
अच्छा
हैं बहुत बढ़िया काम हो रहा है यहाँ।
हमारे मुखिया जी जितने छठ का प्रतिमा है उसको सबको आप पेंट कराए हैं, उसको भराने के लिए माने प्रयास कर रहे हैं, सफाई करने के लिए, बॉल लगाने के लिए सब कुछ प्रयास किए हैं। आप बॉल लगेगा।
चक्कर आ, आ गए हैं अभी तक। हैं जब बुलाइए तभी आ जाते हैं। हैं।
ये हम लगे रहेंगे पाँच साल के अंदर में सब कुछ सब लोग को मिला कर रहेंगे।
अच्छा, आपके एक और चीज़ है, आपके पंचायत में नल जल का क्या स्थिति है?
नल जल लगभग ठीक है, एक दो ठो नल जल खराब है हमारे यहाँ।
अच्छा अच्छा।
जी तो उसको भी सुधारेंगे।
और एक चीज़ हम जब वो उधर नहर के साइड से आपके तरफ आ रहे थे तो वहाँ पे देखे कि थोड़ा मतलब रास्ता मतलब कि थोड़ा सा मतलब आगे तो आपने पीसीसी करवा दिया है, थोड़ा सा ये तीन चार सौ फुट बचा हुआ है, उसका मतलब कि क्यों ऐसे पड़ा हुआ है उसके बारे में थोड़ा।
जी जी जी। उसके बारे में उतना ही पैसा था हमारे पास कराने के लिए।
जी जी जी।
अगले बीट में उसको भी करा देंगे नहर तक।
अच्छा अच्छा।
हाँ
तो ये थे जितेंद्र सिंह जी मुखिया जी रामगढ़ा पंचायत के। अभी के लिए बस इतना ही। मैं राजीव सिंह PUBLIC LIVE NEWS के लिए अपने सहयोगी ऋषि तिवारी के साथ रामगढ़ा से धन्यवाद। आप देख सकते हैं मुखिया जी के द्वारा यह कितना अच्छा घाट का निर्माण कराया गया है। अभी देख सकते हैं तालाब में आपको पानी भरा जा रहा है। पानी भरने के बाद से यहाँ पे आप देखिए, विजुअल कैमरामैन से बोलूँगा जरा दिखाइए चारों तरफ कितना अच्छा तरह से पीसीसी कराया गया है, इस घाट का निर्माण कराया गया है। चलिए कुछ लोग हैं यहाँ पे, आइए उन लोग से भी हम बातचीत करेंगे कि मुखिया जी के काम से ये लोग किस प्रकार संतुष्ट हैं कि नहीं हैं, कुछ बातचीत इनसे करते हैं। सबसे पहले अपना नाम बताइए।
उपेंद्र कुमार सिंह।
तो आप ये बताइए कि जो मुखिया जी जो काम कराए हैं छठ को छठ को लेके, ये इस काम से आप संतुष्ट हैं कि किस पे कुछ कहना चाहेंगे?
नहीं नहीं, बहुत संतुष्ट हैं, पूरी जनता संतुष्ट है यहाँ की।
अच्छा, तो मुखिया जी के द्वारा ये जो कार्य कराया गया है उसके बारे में और कुछ लोग हैं, इनसे पूछते हैं। आपका नाम बताइए।
उमेश सिंह।
मुखिया जी के द्वारा जो कार्य कराया गया है इस कार्य से आप किस प्रकार मतलब देखते हैं?
अच्छा हुआ है।
बढ़िया हुआ है काम। और जो ये रोड रोड का काम हुआ है, रोड का काम कैसा कैसा लग रहा है?
बढ़िया है।
अच्छा, तो और कुछ लोग हैं उन लोगों से भी कुछ बातचीत करेंगे कि जो आप देख सकते हैं ये घाट का जो है निर्माण भी कराया गया है, कितना अच्छा घाट है यहाँ पे। और ये तालाब में पानी भरा जा रहा है, इसमें पानी का कुछ अभाव था इसलिए पानी भरा जा रहा है। तो यहाँ पे कुछ लोग हैं, उनसे भी जानने का प्रयास करते हैं। आपका नाम बताइए।
कृष्णा सिंह।
इसी गांव के हैं? कौन गांव है?
भीखावन पूर्व टोला।
पूर्व टोला। पंचायत कौन सा है?
रामगढ़ा।
तो जो जो काम हुआ है छठ को लेके, चाहे जो पीसीसी वगैरह जो घाट ये बना है, ये किस कैसा लग रहा है आपको?
अच्छा लग रहा है।
काम से संतुष्ट है मुखिया जी के?
हाँ हाँ।
तो काम से सभी लोग यहाँ पे संतुष्ट हैं मुखिया जी के काम को लेके। तो आइए चलते हैं, देखते हैं आगे की देख।